गुड मॉर्निंग बच्चों। पहले दिन मैं आपको पहले क्या पढ़ाया था? स्वर व्यंजन, फिर मात्रा, उसके बाद बारह खड़ी। आज जो है एक कविता पढ़ाऊंगा। कविता में पहला कविता है पेज नंबर थर्टी वन पर, और पहला कविता का नाम है गुड़िया मेरी प्यारी है। क्या है? गुड़िया मेरी प्यारी है। देखो चित्र में खूब सुंदर से एक लड़की का चित्र बना है। उसके बाएं साइड में है, बाएं हाथ के नीचे एक खूब सुंदर सा जो है गुड़िया बना है, जो पीले कलर का जो है फ्राक पहनी हुई है और उसके बाल भी काले हैं और उसके सर पर जो है फीता बांधा गया है वो जो है गुलाबी कलर का है और देखने में खूब सुंदर लगती है। इस तरह से इसलिए इस कविता का नाम है गुड़िया मेरी प्यारी है। अब कविता में क्या क्या है लिखा गया है उसके विषय में मैं बताने जा रहा हूँ। देखो, पहला है लाइन, गुड़िया मेरी प्यारी है और लगती राज दुलारी है। क्या है? गुड़िया मेरी प्यारी है, लगती राज दुलारी है। है गुड़िया कैसी है? क्या है गुड़िया? क्या है? प्यारी है। कैसी है? प्यारी है। और कैसी लग रही है? राज दुलारी जैसा। इसलिए इसको लिखा गया है गुड़िया मेरी प्यारी है और लगती राज दुलारी है। इसके आगे चलिए, इसके आगे दिया है ओठ लाल लाल काले काले बाल, यानी गुड़िया के ओठ जो है कैसे हैं? लाल लाल हैं और काले काले बाल हैं। बाल कैसे हैं? काले काले, माने ओठ लाल लाल और काले काले बाल हैं। आगे चलो, आगे दिया है एक गुड्डा आएगा और ढम ढम ढोल बजाएगा। कौन आएगा? एक गुड्डा आएगा। क्या बजाएगा? ढोल बजाएगा। कैसा बजाएगा? ढम ढम करके। ढोल कैसा बजता है? ढम ढम करके। इस तरह से फिर से पढ़ो, एक गुड्डा आएगा ढम ढम ढोल बजाएगा। आगे चलिए, आगे दिया है कि गुड़िया को ले जाएगा। किसको ले जाएगा? गुड़िया को। कौन ले जाएगा? गुड्डा ले जाएगा। कौन ले जाएगा? गुड्डा। माने गुड्डा की कैसे ले जाएगा? पहले आएगा, फिर ढम ढम करके ढोल बजाएगा, फिर उसके बाद गुड़िया को ले जाएगा। आगे चलो, पूरा कविता, पूरे कविता को कैसे पढ़ना चाहिए उसको मैं एक दो बार तीन बार करके अच्छे से बता देता हूँ। ऐसा ही आपको भी बोलना है, अभ्यास करना है। जैसे देखो, गुड़िया मेरी प्यारी है, लगती राज दुलारी है। कैसे बोलोगे? गुड़िया मेरी प्यारी है, लगती राज दुलारी है। उसी तरह से दूसरे लाइन को पढ़ोगे, तीसरे लाइन, दूसरे लाइन में आओगे, ओठ लाल लाल काले काले बाल हैं। कैसे बोलोगे? ओठ लाल लाल काले काले बाल हैं। तीसरे में आओगे, एक गुड्डा आएगा, ढम ढम ढोल बजाएगा और गुड़िया को ले जाएगा। कौन आएगा? एक गुड्डा आएगा, ढम ढम ढोल बजाएगा, गुड़िया को ले जाएगा। यानी अब एक साथ में पूरे कविता को एक बार दो बार करके पढ़ता हूँ, ऐसे ही ध्यान से आप पढ़ो और पढ़ोगे बार बार तो यह याद हो जाएगा, क्योंकि इसको याद करना है। तो फिर से बोलो, गुड़िया मेरी प्यारी है, लगती राज दुलारी है, ढो ओठ लाल लाल काले काले बाल हैं, एक गुड्डा आएगा, ढम ढम ढोल बजाएगा, गुड़िया को ले जाएगा। कैसा बोला मैं? ऐसे ही एक बार आप लोग फिर से बोलो, गुड़िया मेरी प्यारी है, लगती राज दुलारी है, ओठ लाल लाल काले काले बाल हैं, एक गुड्डा आएगा, ढम ढम ढोल बजाएगा, गुड़िया को ले जाएगा। इस तरह से आप जो है कविता को बार बार पढ़ोगे। पहले लाइन मैं दो दो लाइन ले करके फिर दूसरे लाइन में आओगे, फिर दो लाइन पढ़ोगे, फिर तीसरे लाइन में आओगे, दो बार पढ़ोगे। तो इस तरह से सब मिला करके आपका सिर्फ नौ लाइन में कविता है। और खूब सुंदर से चित्र देखते हुए अगर पढ़ोगे तो पढ़ने में आसानी रहेगी और बार बार पढ़ते पढ़ते याद हो जाएगा। ये क्यों? क्योंकि कविता को याद करना ज़रूरी है। ये याद कर लोगे तो अपने आप बोलने आ जाएगा। इसलिए पहले आप चित्र को देखो। चित्र जो है कविता के बाएं साइड में एक लड़की, खूब सुंदर लड़की का चित्र बना है। फिर उसके बाएँ हाथ के बगल में एक गुड़िया का चित्र बना है। उसके बाद उसके सामने जो है दाहिने साइड में कविता खूब सुंदर से नौ लाइन में लिखा गया है, जो कि ऊपर से लेकर के क्रमशः एक एक करके थोड़ा दूरी दूरी लेकर के कविता लिखा गया है। और कविता देखने में भी जैसा सुंदर लग रही है, वैसा आप याद करके बोलोगे तो भी बोलने में अच्छा लगेगा और सुंदर लगेगा और याद कर लोगे। इस तरह से कविता याद करना ज़रूरी है। आगे दूसरी कविता बताऊंगा। आज यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।